अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग थर्मल एनालिटिकल टेक्निक्स की एक बहुत important technique differential thermal analysis, जिसको हम DTA भी कहते हैं, वो पढ़ने वाले हैं। analytical chemistry का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जल्दी से इसके कंटेंट्स देख लेते हैं। इस पार्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग differential thermal analysis का Principle पढ़ेंगे और हम लोग देखेंगे कि इसका DTA curve किस तरह का होता है और फिर हम लोग calcium oxalate की डिकम्पोजिशन को डिस्कस करेंगे, बहुत ही डिटेल में उसके DTA curve को स्टडी करेंगे। उसके बाद हम लोग DTA की Instrumentation देखेंगे, इसकी वर्किंग और लास्ट पे इसकी Application और Limitations देखेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, DTA का इंट्रोडक्शन पढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि इसको पढ़ने से पहले आपका TGA मतलब कि Thermogravimetric Analysis पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उसका कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पे बहुत आपके काम आने वाला है। उसकी वीडियो मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताई थी, इसको आप जाके देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो Thermogravimetric Analysis के अंदर हम एक सैंपल लेते हैं और सैंपल को हीट करते हैं कंट्रोलेबल टेम्परेचर के अंदर, और टेम्परेचर के इंक्रीज़ करने के साथ साथ उसका वेट लॉस होता है और उसके वेट लॉस के चेंजेस को हम लोग TGA curve के अंदर स्टडी करते हैं। अब कुछ सैंपल्स हमारे पास ऐसे आते हैं जिनका वेट चेंज नहीं होता, जैसे हम उनको हीट करते हैं उनमें वेट लॉस नहीं होता। तो उन सैंपल्स को स्टडी करने के लिए हम लोग differential thermal analysis मतलब कि DTA पढ़ते हैं, जो कि हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम एक सैंपल लेते हैं और एक साथ रेफरेंस मटेरियल लेते हैं। अब सैंपल जो हमारे पास होता है उसके अंदर हम लोगों ने आने वाली चेंजेस को स्टडी करना है with respect to reference material. जो रेफरेंस मटेरियल हम यूज़ करते हैं वो एक हीट इनर्ट मटेरियल होता है, मतलब उसके ऊपर हीट का कोई इफेक्ट नहीं होता। तो जैसे ही हम सैंपल और रेफरेंस मटेरियल को एक ही हीट के ऊपर हीट करेंगे तो हमारे सैंपल में आने वाले चेंजेस का हमें पता चल जाएगा जब हम उसको रिलेट करेंगे अपने रेफरेंस मटेरियल के साथ, और दोनों में आने वाले टेम्परेचर डिफरेंस को हम लोग DTA curve की फॉर्म में रिकॉर्ड कर लेते हैं। इसके डिफाइन पढ़ते हैं। Differential thermal analysis the technique in which the temperature difference between sample and thermally inert reference substance is continuously monitored as a function of temperature और टाइम। तो सिंपल सी बात है, जैसे मैंने आपको पहले बताई है कि हम लोग differential thermal analysis के अंदर एक सैंपल सब्सटेंस लेते हैं और एक अपना रेफरेंस मटेरियल लेते हैं और फिर उन दोनों मटेरियल्स को हम लोग एक ही फर्नेस के अंदर रखते हैं, एक ही प्लेट के ऊपर, और इन दोनों चीज़ों को हम लोग हीट करते हैं कंट्रोल्ड कंडीशन के अंदर और फिर इनके अंदर आने वाले टेम्परेचर डिफरेंस को हम लोग मेजर करते हैं, उनको रिकॉर्ड करते हैं as a function of time.
और बाद में उनके टेम्परेचर डिफरेंस को हम लोग रिलेट करते हैं। DTA का Principle देखते हैं। The basic principle involved is the temperature difference. इसका बेसिक Principle टेम्परेचर डिफरेंस है टेस्ट सैंपल के दरमियान और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान under control and identical conditions of heating and cooling. इस बात का यही मतलब है कि हमने अपने सैंपल और रेफरेंस मटेरियल को आइडेंटिकल कंडीशंस के अंदर ही उनका टेम्परेचर चेंज करवाना है और दोनों को हमने एक ही टेम्परेचर के ऊपर स्टडी करना है और एक ही टेम्परेचर के ऊपर, एक ही एटमॉस्फेयर के ऊपर सैंपल और रेफरेंस दोनों के रिजल्ट्स हम लोग ने रिकॉर्ड करने हैं। और इसको हम कंटिन्यूसली रिकॉर्ड करते हैं as a function of temperature और time and thus heat absorbed और heat emitted by chemical system is determined. और जो रिजल्ट हमारे पास आता है वो किस फॉर्म में आता है कि जो हमारा सैंपल है उसमें से हीट अब्जॉर्ब हुई है या इमिट हुई है, और रिजल्ट को हम लोग DTA curve की फॉर्म में रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो इन शॉर्ट क्या है इसका Principle के टेम्परेचर डिफरेंस जो है हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान उसको ही ये बताता है। नेक्स्ट हम देखते हैं DTA changes. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनको समझना। इनको समझने के बाद ही आपको इसके ग्राफ की समझ आएगी। स्टूडेंट्स, DTA changes वो चेंजेस हैं जो कि हमारे सैंपल या रेफरेंस मटेरियल के अंदर आती हैं जैसे ही हम उनको हीट करते हैं। If there is zero temperature difference between sample and reference material, it means sample does not go any physical and chemical change. तो हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के अंदर दो तरह के चेंजेस आते हैं, फिजिकल चेंजेस और केमिकल चेंजेस। हमें इनका पता कैसे चलता है? जब हम सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान में टेम्परेचर डिफरेंस को रिकॉर्ड करते हैं। अगर हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान में कोई टेम्परेचर डिफरेंस नहीं आया, इसका मतलब ये है कि हमारे सैंपल के अंदर कोई फिजिकल या केमिकल चेंज नहीं आया। लेकिन अगर हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान टेम्परेचर डिफरेंस आता है तो इस बात का मतलब ये है कि हमारे सैंपल के अंदर फिजिकल या केमिकल चेंज आया है। अब देखते हैं कि फिजिकल और केमिकल चेंजेस किस तरह से होते हैं। स्टूडेंट्स, फिजिकल चेंजेस डिफरेंस यहाँ पे लिखे हुए हैं जो कि हमारे सैंपल के अंदर आ सकते हैं, मतलब एड्सॉर्प्शन, डिसॉर्प्शन, क्रिस्टल के स्ट्रक्चर में चेंज आ सकती है, क्रिस्टलाइजेशन, मेल्टिंग, वेपराइजेशन, सब्लिमेशन वगैरह। और केमिकल चेंजेस में oxidation, reduction, breakdown reactions, chemisorption या सॉलिड स्टेट रिएक्शंस हो सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग DTA curve को पढ़ने से पहले इन चेंजेस के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, तभी आप DTA curve को अच्छे से समझ पाएंगे। तो स्टूडेंट्स, ये हमारे पास एक typical DTA curve है। जो DTA curve है वो इस फॉर्म में हमारे पास आती है। इसमें हम लोग ने एक्स एक्सिस के ऊपर अपने टेम्परेचर को लिया होता है जो हमारी फर्नेस का टेम्परेचर है, और वाई एक्सिस के ऊपर हम लोग ने डेल्टा टी मतलब टेम्परेचर डिफरेंस लिया होता है सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान। जो रिजल्ट्स हमारे पास आते हैं वो दो फॉर्म में आते हैं, या तो अपवर्ड पीक या फिर डाउनवर्ड पीक। जो अपवर्ड पीक है ये हमें ये शो करा रही होती है कि हमारे सैंपल के अंदर एक्सोथर्मिक रिएक्शन हुआ है, मतलब कि उसने हीट को इमिट किया है। जबकि जो डाउनवर्ड पीक होती है ये शो करा रही होती है कि हमारे सैंपल के अंदर एंडोथर्मिक रिएक्शन हुआ है, मतलब उसने हीट को अब्जॉर्ब किया है। अब एंडोथर्मिक चेंजेस और एंडोथर्मिक कर्व के बारे में हम लोग पढ़ते हैं।
एंडोथर्मिक चेंज अगर हमारे सैंपल में आता है तो इसको एक डाउनवर्ड पीक के ज़रिए से रिप्रेजेंट किया जाता है, जो कि हमें ग्राफ में नज़र आती है। अब एंडोथर्मिक चेंजेस कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे कि melting, vaporization, sublimation, transition between two different crystal structure. इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि जैसे हम लोग टेम्परेचर को इंक्रीज़ करेंगे तो जो हमारा सैंपल था वो अपने एक स्टेट से दूसरी क्रिस्टल स्टेट में चला गया, डिकम्पोजिशन हो गई उसमें, वो टूट गया छोटे कंपोनेंट्स के अंदर, डिहाइड्रेशन हो गई, लॉस ऑफ वाटर हो गया वगैरह। ये सब जो हैं ये एंडोथर्मिक चेंजेस हैं। इसमें जो हमारा सैंपल है इसने हीट को अब्जॉर्ब किया है और इस तरह के चेंजेस तब आती हैं जब हमारे सैंपल का टेम्परेचर जो होता है वो रेफरेंस मटेरियल के टेम्परेचर से लोअर होता है और इसमें जो डेल्टा टी की वैल्यू होती है ये नेगेटिव होती है। तो स्टूडेंट्स आपको यहाँ से पता चला कि जो हमारे पास DTA curve आएगा वो हमें बता देगा कि हमारे सैंपल ने हीट को अब्जॉर्ब किया है और उसमें इनमें से कोई चेंज आया है और वो एंडोथर्मिक चेंज है और उसकी वैल्यू हमें किस तरह से मिलेगी एक डाउनवर्ड पीक की फॉर्म में DTA curve के ऊपर। अब हम देखते हैं एक्सोथर्मिक चेंजेस, जो कि एक एक्सोथर्मिक कर्व हमें शो कराता है। एक्सोथर्मिक चेंज जो है वो एक अपवर्ड पीक से रिप्रेजेंट होती है। ये हमें ये बता रही होती है कि हमारे सैंपल के अंदर एक्सोथर्मिक रिएक्शन हुआ है, मतलब कि हमारे सैंपल ने हीट को इमिट किया है। उसमें कौन-कौन से प्रोसेसेस हो सकते हैं, क्रिस्टलाइजेशन हो सकती है, पॉलीमराइजेशन हो सकती है, ऑक्सीडेशन या रिडक्शन वगैरह। इस सूरत में क्या होता है, जो हमारे सैंपल का टेम्परेचर होता है वो हायर होता है रेफरेंस मटेरियल से और इसमें जो टेम्परेचर डिफरेंस होता है उसकी पॉजिटिव वैल्यू होती है। तो स्टूडेंट्स आपको ये दोनों चीज़ें बताने का मकसद ये है कि हमारे पास जो DTA curve आता है उससे हमें पता चल जाता है कि हमारे सैंपल ने हीट को अब्जॉर्ब किया है या हीट को इमिट किया है, जो कि हमें अपवर्ड और डाउनवर्ड पीक से पता चल जाता है। इस तरह से हम लोग अपने सैंपल में आने वाले हीट के चेंजेस को DTA curve के ज़रिए से मेजर कर लेते हैं। स्टूडेंट्स अब हम पढ़ते हैं DTA curve के बारे में। DTA curve हमें क्या बताता है कि हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के दरमियान में कितना टेम्परेचर डिफरेंस आ रहा है, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारे सैंपल में कौन सी चेंजेस आई हैं। पढ़ते हैं DTA curve is obtained is a plot of temperature difference between sample and reference as a function of temperature. जैसा कि मैंने आपको पहले DTA curve की डायग्राम में बताया था कि ये हम लोग जब प्लॉट करते हैं तो एक तरफ हम टेम्परेचर डिफरेंस लेते हैं अपने सैंपल और रेफरेंस के दरमियान और दूसरी तरफ हम लोग अपना टेम्परेचर लेते हैं, जो हमारी फर्नेस का टेम्परेचर है वो टेम्परेचर जिस टेम्परेचर के ऊपर हम लोगों ने अपने सैंपल और रेफरेंस को हीट किया होता है। और जो DTA curve की शेप होती है ये हमें बताती है कि हमारे सैंपल के अंदर कौन सा थर्मल बिहेवियर हो रहा है और किस तरह के चेंजेस आ रहे हैं टेम्परेचर की वेरिएशन के साथ साथ। अब जो पीक्स आ रही होती है हमारे सैंपल के ऊपर, उनकी पोजीशन, शेप और साइज़ के ज़रिए से हमें पता चल जाता है कि हमारे सैंपल के अंदर किस तरह की थर्मल चेंज आई है, मतलब उसमें फेज ट्रांजिशन हुई है, उसमें मेल्टिंग हुई है, क्रिस्टलाइजेशन हुई है या और भी कोई रिएक्शन हुआ है उसका हमें पता चल जाता है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैंने आपको एक DTA curve दिखाई हुई है जिसको देख के हमें पता चल रहा है कि हमारे सैंपल के अंदर किस तरह के थर्मल चेंजेस आए हैं और कौन सी फिजिकल या केमिकल चेंजेस आई हैं। DTA curve के बारे में आपको पता चल तो चुका है कि हम लोग एक्स एक्सिस के ऊपर टेम्परेचर लेते हैं, वो टेम्परेचर जिसके ऊपर हम अपने सैंपल या रेफरेंस मटेरियल को हीट कर रहे हैं, और वाई एक्सिस के ऊपर टेम्परेचर डिफरेंस लेते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट तरह के कर्व्स आ सकती हैं। ये वाली कर्व देखें, ये ऊपर की तरफ है इसकी पीक, तो हमें पता चल जाएगा कि ये एक्सोथर्मिक कर्व है और यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन हो रही है। ये वाली एंडोथर्मिक कर्व्स है तो यहाँ पे मेल्टिंग हो रही है। ये वाली कर्व है तो ऑक्सीडेशन हो रही है। इस तरह से एक स्टैंडर्ड DTA curve होती है जो कि हमें बता रही होती है कि इस टेम्परेचर के ऊपर आके ये वाली जो केमिकल या फिजिकल चेंज है वो हमारे सैंपल में होगी। तो DTA curve के एनालिसिस करके हम लोग पता कर लेते हैं कि हमारे सैंपल के अंदर कौन-कौन सी चेंजेस आ रही हैं और वो किस तरह से डिकम्पोज हो रहा है। स्टूडेंट्स, DTA curve की हमारी डेली लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ये फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होती है, इसका यूज़ हमारी फूड इंडस्ट्रीज़ में होता है, सीमेंट इंडस्ट्री में होता है, मिनरल्स की इंडस्ट्री में होता है, इन्वायरमेंट की स्टडी करने के लिए यूज़ होता है और इसका बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ जो है वो रिसर्च में होता है। हम लोग DTA के अंदर एक सैंपल की जगह पर डिफरेंट सैंपल्स भी यूज़ कर सकते हैं और उनकी कर्व को देख के हमें उनकी रिजेम्बलेंस का पता चल जाता है। ये आर्कियोलॉजी में यूज़ होता है फॉसिल फ्यूल वगैरह को स्टडी करने के लिए, या कोई फॉसिल्स हैं उनकी जो डेट्स हैं पुरानी उसको फाइंड आउट करने के लिए भी DTA curve use होता है। इसके अलावा जो DTA curve है इसका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये फिंगरप्रिंट रीजन के आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ होता है। हम लोग डिफरेंट स्ट्रक्चर्स की रिजेम्बलेंस के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमारे सैंपल्स हैं उनके डिफरेंट पैटर्न्स के इंटरप्रिटेशन के लिए या उनके स्ट्रक्चर की रिजेम्बलेंस के लिए DTA curve को यूज़ करते हैं। उसके अलावा जो DTA curve के नीचे ये जो एरिया होता है ये हमें इंथैल्पी चेंजेस के बारे में बताता है, हमारे सैंपल के अंदर कितनी इंथैल्पी चेंज हो रही है। तो स्टूडेंट्स, अब देखते हैं कि हमारे DTA curve को कौन से Factors अफेक्ट करते हैं। ये Factors मैंने शॉर्ट फॉर्म में सिर्फ आपको बताए हैं, इनकी डिटेल नहीं बताई और इनका बताना बहुत ज़रूरी था क्योंकि Factors के बगैर हम लोग Example नहीं पढ़ सकते। इसके बाद हम लोग Example पढ़ेंगे अपनी calcium oxalate monohydrate की, जो कि डिपेंड कर रही है इन्हीं Factors के ऊपर। तो दो तरह के मेन Factors हैं जो कि हमारे DTA curve को इफेक्ट करते हैं, इंस्ट्रूमेंटल Factors या सैम्पल करैक्टरिस्टिक्स। इंस्ट्रूमेंटल Factors के अंदर सबसे पहले फर्नेस का जो एटमॉस्फेयर है ये बहुत ही इसका इफेक्ट होता है हमारे DTA curve के ऊपर।
स्टूडेंट्स, अब इसका मतलब क्या है, हम लोग सैंपल और रेफरेंस मटेरियल अपनी फर्नेस के अंदर लेते हैं और फर्नेस के अंदर जो एटमॉस्फेयर होता है या एयर होती है वो हम कोई भी ल-, डाल सकते हैं, और जो एयर होती है उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है हमारे सैंपल के ऊपर। जैसा कि हमने Thermogravimetric Analysis के अंदर पढ़ा था कि हम लोग मोस्टली नाइट्रोजन यूज़ करते हैं या फिर नियॉन गैस, क्योंकि वो इनर्ट होती है तो हम इनर्ट गैस इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हमारा सैंपल उसके साथ रिएक्ट ना कर जाए। तो यहाँ पे भी वही बात है कि अगर हम लोग अपनी फर्नेस के एटमॉस्फेयर के अंदर कोई ऐसी गैस लेते हैं जिसके साथ हमारा जो सैंपल है वो केमिकली रिएक्ट कर जाता है, तो उससे हमारा DTA curve change हो जाएगा और उसमें एक्स्ट्रा पीक्स भी बन सकती हैं। उसके बाद आता है सैंपल होल्डर। स्टूडेंट्स, हमारे सैंपल होल्डर का भी बहुत इफेक्ट होता है DTA curve के अंदर। सैंपल होल्डर की ज्योमेट्री या उसका मटेरियल जो होता है ये इफेक्ट करता है DTA curve को। अगर हम लोग कोई ऐसा मटेरियल, मटेरियल लेते हैं सैंपल का जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी हाई होती है तो फिर हमें एक्सोथर्मिक पीक्स मिलेंगी। लेकिन अगर हम ऐसा मटेरियल लेते हैं जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी पुअर हो या फिर बिल्कुल ही ना हो, फॉर Example कोई सिरेमिक मटेरियल लेते हैं तो जाहिर बात है हमें उस तरह से हमें डिफरेंट पीक्स मिलेंगी। और उसके अलावा जो हमारा होल्डर होता है इसके साइज़ का भी बहुत इफेक्ट होता है। ज़रूरी ये होता है कि हम लोग स्मॉल साइज़ का होल्डर यूज़ करें और जो अमाउंट ऑफ सैंपल हम ले रहे हैं वो बहुत ही स्मॉल अमाउंट में हो। हम जितना ही स्मॉल होल्डर लेंगे और स्मॉल सैंपल का अमाउंट लेंगे हमारे पास रेजोल्यूशन उतनी ही अच्छी आएगी। नेक्स्ट आता है जो दूसरा फैक्टर इफेक्ट कर रहा होता है DTA curve को, वो सैंपल करेक्टरिस्टिक्स है। तो पहले आता है वेट ऑफ सैंपल। जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि सैंपल का वेट बहुत ही मैटर करता है, इसलिए बेहतर ये होता है कि हम बहुत ही small amount of sample use करें, क्योंकि हम जितना ही कम वेट लेंगे अपने सैंपल का हमें उतनी ही रेजोल्यूशन अच्छी मिलेगी। नेक्स्ट है सैंपल पार्टिकल साइज़ या फिर सैंपल पैकिंग। अब जो सैंपल के साइज़ का पार्टिकल होता है ये बहुत ही इफेक्ट करता है DTA curve को। अगर हम लोग बहुत ही ज़्यादा साइज़ लेंगे पार्टिकल्स का, लार्ज साइज़ यूज़ करेंगे तो जो हमारे पास पीक्स आएंगी उनका एरिया बहुत ही कम होगा। लेकिन अगर हम लोग ऐसा सैंपल लेंगे जिसके, जिसमें फ़ाइन पार्टिकल्स हो और उसका साइज़ जो है वो स्मॉल हो और यूनिफॉर्म हो तो हमारे पास बहुत ही अच्छी पीक्स आएंगी जो कि बड़ी भी होंगी, उनका एरिया भी ज़्यादा होगा और लार्ज पीक्स आएंगी जिनसे हमें अपने रिजल्ट्स ज़्यादा क्लियर मिलेंगे। फिर वही बात आ जाती है amount of the sample. Amount of sample जितना हमें रिक्वायर्ड होता है, हमें मिलीग्राम्स में एक पाउडर सैंपल यूज़ करना जो होता है वो सबसे बेस्ट होता है DTA curve के लिए। और जो भी हम पैकिंग कर रहे हैं, आपने पढ़ा हुआ होगा कॉलम क्रोमेटोग्राफी के अंदर कॉलम की पैकिंग जैसे हम करते हैं, इसी तरह यहाँ पे जो पैकिंग मटेरियल हम लोग यूज़ करेंगे हमें चाहिए कि हम लोग एक पाउडर्ड फॉर्म में और बिल्कुल ही फाइनली मिक्स हुआ हुआ हम लोग सैंपल यूज़ करें। और जो मोस्ट कॉमन यहाँ पे यूज़ होता है वो एलुमिना या ग्लास बीड्स होते हैं, क्योंकि वो इनर्ट मटेरियल होते हैं और उनका ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता।
लास्ट पर आता है डाइलुएंट यूज़, कि हम लोग जो भी डाइलुएंट यूज़ कर रहे होते हैं उसका भी बहुत इफेक्ट होता है हमारे DTA curve के ऊपर। तो बेहतर यह है कि किसी भी इनर्ट मटेरियल का डाइल्यूएंट यूज़ किया जाए। स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ेंगे बहुत ही important example calcium oxalate monohydrate का DTA curve पढ़ने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने factors affecting DTA curve में पढ़ा था कि जो फर्नेस का एटमॉस्फेयर होता है ये बहुत ज़्यादा इसका इफेक्ट होता है हमारे DTA curve के अंदर। तो इस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए हम लोगों ने जो कैल्शियम ऑक्सालेट है इसको दो एटमॉस्फेयर के अंदर स्टडी किया। पहले हम लोग ने इसको कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर स्टडी किया, फिर हमने एयर के अंदर इसका DTA curve लिया और अब हम इनका डिफरेंस देखेंगे। स्टूडेंट्स, जब हमने अपनी फर्नेस के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड गैस को फिल किया तो हमारे पास DTA curve कुछ इस तरह से आया, लेकिन जब हमने अपनी फर्नेस के अंदर एयर को हमने फिल किया तो हमारे पास DTA curve इस तरह से आया। तो DTA curve की डिफरेंस आप लोग देख सकते हैं और यहाँ से इस बात की इंपॉर्टेंस का भी पता चल सकता है कि हमारे जो फर्नेस का एटमॉस्फेयर है इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है DTA curve के ऊपर। अब ये DTA curve है कैल्शियम ऑक्सालेट मोनोहाइड्रेट की एयर के अंदर, तो हमें कुछ इस तरह से इसका ग्राफ मिलता है। इसमें तीन पीक्स हमारे पास बनती हैं। अब आपको पता है कि जो डाउनवर्ड पीक्स हैं these are representing the endothermic changes in our sample, while ये जो अपवर्ड पीक है it is representing exothermic change in our sample. तो अब हम पढ़ते हैं इसमें क्या होता है। सबसे पहले 100 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर हमें डाउनवर्ड कर्व मिलता है। तो ये हमें बता रहा है कि यहाँ पे एंडोथर्मिक रिएक्शन हुआ है। एंडोथर्मिक रिएक्शन देखें, कैल्शियम ऑक्सालेट जो है इसने अपने जो वाटर मॉलिक्यूल था इसका रिमूवल यहाँ से हुआ, तो हमारे कैल्शियम ऑक्सालेट की यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो गई, मतलब इसने यहाँ पे हीट को अब्जॉर्ब किया है और वाटर मॉलिक्यूल को एलिमिनेट किया है और ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन हुआ। उसके बाद यहाँ पे आप देखें कि कम अज़ तकरीबन 226 से 346 तक यहाँ पे जो पीक है इसमें कोई चेंज नहीं आया टेम्परेचर के अंदर। फिर अप्रोक्सीमेटली 346 से लेके और यहाँ पे टेम्परेचर देखिए 420 तक के टेम्परेचर तक या 450 तक जो हमारे पास आती है एक अपवर्ड कर्व हमें ऑब्टेन होती है जो कि एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन को शो कर रही है। इसमें क्या हो रहा है, कैल्शियम ऑक्सालेट जो है ये कैल्शियम कार्बोनेट में कन्वर्ट हो रही है और यहाँ पे ये वाला रिएक्शन हो रहा है, तो ये एक केमिकल चेंज है और यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रही है। कैल्शियम ऑक्सालेट जो है it is undergoing oxidation and it is producing calcium carbonate. उसके बाद देखिए 450 से या 500 से लेके तकरीबन 660 तक या 700 तक हमारे पास कोई चेंज नहीं आ रहा, मतलब यहाँ पे जो हमारे पास सैंपल था या कंपाउंड था वो स्टेबल था। उसके बाद दोबारा वो 840 पे जाके, मतलब 660 से 840 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर जाके इसका टेम्परेचर दोबारा जो था उसमें टेम्परेचर चेंज हुआ।
और कैल्शियम कार्बोनेट जो था वो कैल्शियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया और ये एक डाउनवर्ड पीक है जो कि शो कर रही है कि यहाँ पे एंडोथर्मिक रिएक्शन हुआ है। तो यहाँ पे जो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट था ये डिकम्पोज हुआ है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने calcium oxalate monohydrate की DTA curve को एयर के एटमॉस्फेयर के अंदर स्टडी किया है और हमें यहाँ पे तीन पीक्स मिली हैं। दो जो थी पीक्स वो एंडोथर्मिक पीक्स थी और एक एक्सोथर्मिक पीक्स थी और इसमें आप लोग ये वाले रिएक्शंस लिखेंगे। तो हमें इस पीक को देखते हुए पता चल गया है कि हमारे सैंपल के अंदर कहाँ पे हीट अब्जॉर्ब हो रही है और कहाँ पे हीट इमिट हो रही है और इसमें कहाँ पे फिजिकल और केमिकल चेंजेस आ रही हैं और कौन-कौन से फिजिकल और केमिकल चेंजेस आ रही हैं। तो मैंने यहाँ पे इसको लिखा है कि फर्स्ट स्टेप के अंदर अबाउट 200 डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर एक मोनोहाइड्रेट जो था उसने वाटर के मॉलिक्यूल को लूज़ किया और एंडोथर्मिक पीक बना दी। और सेकंड स्टेप के अंदर क्या हुआ, 400 से 500 डिग्री सेंटीग्रेड में कैल्शियम ऑक्सालेट डिकम्पोज हुआ और कार्बन डाइऑक्साइड और कैल्शियम कार्बोनेट में कन्वर्ट हो गया। या आप चाहें तो यहाँ पे स्टेप 3 भी ऐड कर सकते हैं। अब कर्व ए और कर्व बी को हम लोग कंपेयर करते हैं। जब हमने अपने कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर कैल्शियम ऑक्सालेट monohydrate को डिकम्पोज कराया तो हमारे पास जो तीन पीक्स प्रोड्यूस हुई ये तीनों ही एंडोथर्मिक पीक्स थी। लेकिन जब हमने एयर के अंदर इसको स्टडी किया तो हमारे पास एक एक्सोथर्मिक और ये बहुत ही हाईली एक्सोथर्मिक पीक हमें मिली। अब इन्हीं दोनों का कंपैरिजन यहाँ पे हम पढ़ते हैं कि जो थर्मोग्राम था कैल्शियम ऑक्सालेट monohydrate का कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर उसकी तीन पीक्स थी और उन तीनों पीक्स के अंदर हमारे पास एंडोथर्मिक प्रोसेसेस आए। लेकिन जो हमारे पास कर्व बी है वो रिप्रेजेंट कर रही है DTA curve जो है उसी कंपाउंड की एयर के अंदर, और उसकी जो सेकंड पीक है वो बहुत ही शार्पली एक्सोथर्मिक है, लेकिन it correspond to same weight loss in carbon dioxide atmosphere, लेकिन चेंज उसमें सेम ही वेट लॉस का आ रहा है। तो ये पीक रिप्रेजेंट कर रही है exothermic burning of carbon monoxide in air and same temperature in the furnace. तो ये पीक क्या शो करा रही है कि जो हमारा सैंपल था वो रिएक्ट कर गया हमारे एटमॉस्फेयर के साथ। तो स्टूडेंट्स उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लाजमी पूछ सकते हैं। अब आगे हम लोग जाते हैं इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Instrumentation की तरफ। तो स्टूडेंट्स differential thermal analysis या DTA को, को हम लोग जिस इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए से परफॉर्म करते हैं उसको हम लोग डिफरेंशियल थर्मल एनालाइजर कहते हैं। इसके फॉलोइंग कंपोनेंट्स होते हैं furnace, sample and reference holders, temperature sensors, differential या DC amplifier, data acquisition system या फिर कंप्यूटर्स, और लास्ट पे है एक एडिशनल कंपोनेंट गैस इनलेट या आउटलेट। फर्नेस क्या है? It is the heart of DTA system. Furnace को हम लोग DTA system का हार्ट भी कहते हैं। It is used to heat the sample and reference materials to the desired temperature at controlled rate. हम लोग अपने सैंपल और रेफरेंस मटेरियल को अपने फर्नेस के अंदर रखते हैं और उनको अपने कंट्रोल्ड रेट के ऊपर और डिज़ायर्ड टेम्परेचर के ऊपर उनको हीट करते हैं।
और दोनों का टेम्परेचर जो होता है वो सेम होता है। जो सबसे कॉमन यूज़ फर्नेस होती है मोस्टली वो एलुमिना की बनी हुई होती है, एलुमिना ब्लॉक। और जो सबसे ज़्यादा यूजुअली कॉमनली यूज़ जो टेम्परेचर है फर्नेस का वो 190 से 2800 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रेंज होती है। इसके अलावा डिफरेंट टेम्परेचर रेंज की फर्नेसेस जो होती हैं हमारे पास अवेलेबल होती हैं और फर्नेस को जो हीट करने के भी डिफरेंट तरीके होते हैं। फॉर Example कुछ फर्नेसेस होती हैं वो इंफ्रारेड रेडिएशन से वो हीट अप होती हैं, कुछ में आर एफ कॉइल्स लगी हुई होती हैं, कुछ में ट्यूब्स लगी होती हैं जिनमें हीटिंग या कूलिंग लिक्विड जो होता है वो सर्कुलेट कर रहा होता है। कुछ को हम लोग अपनी गैस या फिर कुछ को इलेक्ट्रिसिटी के ज़रिए से हम लोग हीट अप करते हैं। नेक्स्ट आता है सैंपल और रेफरेंस होल्डर्स। सैंपल और रेफरेंस होल्डर्स जो होते हैं ये सैंपल और रेफरेंस को होल्ड करने के लिए यूज़ होते हैं। These are usually made up of a substance that does not interfere with thermal properties of sample or their reference materials. तो हम लोग यूजुअली ये ये जो होल्डर्स होते हैं ये इस तरह के सब्सटेंस का लेते हैं जो कि हमारे सैंपल या रेफरेंस के साथ रिएक्ट ना करे। तो जो यूजुअली यूज्ड होते हैं वो alumina, quartz, stainless steel, platinum, nickel, graphite या सैंपल इटसेल्फ का बना हुआ सैंपल होल्डर हम लोग यूज़ करते हैं। और स्टूडेंट्स अगर हम लोग एक टाइम में एक से ज़्यादा सैंपल्स को स्टडी कर रहे हैं तो हम लोग मल्टीपल सैंपल होल्डर भी यूज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स आपने जो मेन बात याद रखनी है इस टॉपिक में वो ये है कि there should be no chemical reaction between sample and the holder during pyrolysis. कि पायरोलाइसिस के दौरान हमारे सैंपल और होल्डर के दरमियान कोई केमिकल रिएक्शन ना आकर करे, मतलब कि इनर्ट हम लोग सैंपल होल्डर यूज़ करें। पायरोलाइसिस क्या होती है? ये ऐसा प्रोसेस है जिसमें डिकम्पोजिशन होती है हमारे सैंपल की, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज़ करता है उसके साथ साथ। नेक्स्ट आता है टेम्परेचर सेंसर्स। टेम्परेचर सेंसर जो होते हैं these are use to measure the temperature of sample and reference materials. ये सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के टेम्परेचर को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। और जो बहुत कॉमन यूज टेम्परेचर सेंसर्स है वो थर्मोकपल्स या थर्मिस्टर्स हैं। इसके अलावा और भी टेम्परेचर सेंसर्स होते हैं जो हम लोग इस बेस पे यूज़ करते हैं कि हमारे जो रेफरेंस या सैंपल का टेम्परेचर है वो कितना है, या हमारा फर्नेस कितनी हीट प्रोवाइड कर सकता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए एक डायग्राम ऐड की है ताकि आपको थर्मोकपल या थर्मिस्टर के डायग्राम शो हो जाए। जो हमारे पास थर्मोकपल है ये हम हम लोग डिफरेंट टेम्परेचर के हिसाब से यूज़ करते हैं। फॉर Example अगर हमारे पास टेम्परेचर जो है वो 1500 डिग्री सेंटीग्रेड है तो हम लोग प्लेटिनियम जो कपल होगा वो यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हमारे पास जो टेम्परेचर है वो 300 डिग्री सेंटीग्रेड से कम है तो फिर हम लोग ऐसा मटेरियल यूज़ करेंगे जो कॉपर का बना हुआ हो।
उसके अलावा अगर हमारे पास मोस्ट कॉमन जो टेम्परेचर है थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड या उससे ज़्यादा होगा तो फिर हम लोग क्रोमेल एलोमेल पेयर यूज़ करेंगे, वो बेस्ट सिलेक्शन होगी। तो जो हमारा टेम्परेचर सेंसर है इसका मटेरियल हम लोग अपने फर्नेस के टेम्परेचर के हिसाब से सिलेक्ट करते हैं। और जो ये जो टेम्परेचर सेंसर होता है इसको हम लोग अटैच करते हैं अपने सैंपल और रेफरेंस के साथ, और इसका रिजल्ट जो होता है वो डिफरेंशियल एम्पलीफायर में जा रहा होता है। डिफरेंशियल एम्पलीफायर क्या चीज़ है स्टूडेंट्स? एम्पलीफायर का आपको पता है कि ये हमारे सिग्नल को एम्पलीफाई करने में या इंक्रीज़ करने के लिए यूज़ होता है। It is used to amplify the voltage difference between the sample and reference temperature sensors. तो जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर है ये हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के साथ टेम्परेचर सेंसर्स लगा होता है, उस टेम्परेचर सेंसर के साथ ये अटैच हुआ होता है और जो हमारा टेम्परेचर सेंसर्स सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के अंदर से टेम्परेचर डिफरेंस को मेजर कर रहा है, ये उस टेम्परेचर को एम्पलीफाई करेगा, उसके सिग्नल को इंक्रीज़ करके हमारे पास पहुंचाएगा। इसका जो आउटपुट है इसको फिर हम रिकॉर्ड करेंगे as a function of temperature या टाइम। फिफ्थ पार्ट है data acquisition system. Data acquisition system is used to record the amplified signal from differential amplifier. तो क्या हुआ कि जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर था उसने सिग्नल को एम्पलीफाई करके डाटा एक्विजिशन सिस्टम की तरफ भेजा और इसने उसको रिकॉर्ड कर लिया, और ये DTA इंस्ट्रूमेंट से टेम्परेचर को रिकॉर्ड करेगा और उस record changes in temperature during the experiment in the form of DTA curve, और ये उन चेंजेस को DTA curve की फॉर्म में हमें शो कराएगा कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर। इसके अलावा डिफरेंट तरह के यहाँ पे रिकॉर्डर्स यूज़ होते हैं, जैसे कि strip chart recorders, gravimetric recorders या एक्स वाई रिकॉर्डर भी यूज़ करते हैं हम लोग अपने सिग्नल सिग्नल की एम्पलीफिकेशन के बाद उसको रिकॉर्ड करने के लिए as a function of time और टेम्परेचर। स्टूडेंट्स अब इसके डायग्राम देखें, यहाँ पे हमारे पास आ जाती है फर्नेस। ये फर्नेस है ये वाली जो कि हीट प्रोवाइड करती है हमारे सैंपल और रेफरेंस मटेरियल को। ये हमारा सैंपल और रेफरेंस होल्डर है जिसके अंदर हम लोगों ने सैंपल और रेफरेंस मटेरियल रखा हुआ है। इसके नीचे टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, थर्मोकपल या थर्मिस्टर जो कि हमारे टेम्परेचर को मेजर करेगा इन दोनों के टेम्परेचर डिफरेंस को, और यहाँ से टेम्परेचर डिफरेंस को मेजर करने के बाद वो डिफरेंशियल एम्पलीफायर की तरफ पहुँचाएगा। जो एम्पलीफायर होगा इस टेम्परेचर डिफरेंस को एम्पलीफाई करेगा और सिग्नल को इंक्रीज़ करके डाटा एक्विजिशन सिस्टम की तरफ पहुँचा देगा। और डाटा एक्विजिशन सिस्टम जो है ये दो तरह की रीडिंग्स ले रहा होता है एक टाइम में, एक यहाँ पे डेल्टा टी टेम्परेचर डिफरेंस की रीडिंग और दूसरी यहाँ पे टेम्परेचर ऑफ फर्नेस की रीडिंग, और ये दोनों रीडिंग्स ग्राफ की फॉर्म में हमें मिल जाती हैं जिसको हम लोग DTA curve कहते हैं। स्टूडेंट्स अब हम एटमॉस्फेयर कंट्रोलर के बारे में पढ़ते हैं। A gas inlet outlet is used to control atmosphere inside the furnace. अब फर्नेस के अंदर के एटमॉस्फेयर को कंट्रोल करने के लिए एक गैस इनलेट या आउटलेट यूज़ होता है जिसको हम लोग एटमॉस्फेयर कंट्रोलर भी कहते हैं।
Different gases such as air, nitrogen, argon can be used depending upon the requirement of the experiment. अब हम लोग अपने एक्सपेरिमेंट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक डिफरेंट तरह के एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करेंगे अंदर। It is only required in some cases where it is necessary to carry out DTA measurement under a specific gas atmosphere. तो स्टूडेंट्स ये जो एडिशनल जो हमारा है इंस्ट्रूमेंट, ये एडिशनल है, ये हमें हर एक्सपेरिमेंट में नहीं चाहिए होता। कुछ मेजरमेंट्स के अंदर हमें स्पेसिफिक एटमॉस्फेयर बनानी पड़ती है, उसके अंदर ही हम लोग एटमॉस्फेयर कंट्रोलर या गैस इनलेट आउटलेट को यूज़ करके अपनी रिक्वायर्ड एटमॉस्फेयर जो है उसको मेंटेन करते हैं और वो बना देते हैं। अभी एटमॉस्फेयर कंट्रोलर है, ये हमारे फर्नेस के अंदर के एटमॉस्फेयर को कंट्रोल करता है। तो स्टूडेंट्स अब इसकी वर्किंग पढ़ लेते हैं। During the DTA experiment the sample and reference holders are placed inside the furnace and the temperature is gradually increased at controlled rate. हम क्या करते हैं, हम पहले सैंपल और रेफरेंस होल्डर्स लेते हैं, उनमें अपना सैंपल और रेफरेंस मटेरियल डालते हैं, उनको फर्नेस के अंदर रख देते हैं। फिर हम लोग टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं एक कंट्रोल्ड रेट के अंदर। At the temperature of sample and the reference material changes, जैसे ही सैंपल और रेफरेंस मटेरियल का चेंज, टेम्परेचर चेंज अकर करता है तो जो टेम्परेचर सेंसर होते हैं ये उनके दरमियान आने वाले टेम्परेचर डिफरेंस को रिकॉर्ड कर डिटेक्ट करते हैं और मेजर करते हैं। और ये जो टेम्परेचर डिफरेंस होता है ये फिर एम्पलीफाई होता है डिफरेंशियल एम्पलीफायर के ज़रिए से, और फिर डाटा एक्विजिशन सिस्टम इसको रिकॉर्ड कर लेता है। हमारे सैंपल के अंदर आने वाला कोई भी थर्मल इवेंट, कोई भी केमिकल या फिजिकल चेंज, जैसा कि फेज ट्रांजिशन हो रही है, मेल्टिंग, डिकम्पोजिशन या बाकी चेंजेस जो हमने पहले पढ़ी थी, ये सब चेंजेस जो हैं ये हमारा DTA सिस्टम इनको डिटेक्ट करके रिकॉर्ड कर लेता है। अब जो गैस इनलेट या आउटलेट, इसको भी हम यूज़ करते हैं अपने एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए फर्नेस के अंदर, और ये प्रिवेंट करता है हमारे रिएक्शंस होने से हमारा सैंपल कहीं पे एटमॉस्फेयर के साथ रिएक्ट ना कर जाए। तो स्टूडेंट्स अब आ जाते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक DTA की एप्लीकेशंस की तरफ। Differential Thermal Analysis की बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं, उनमें से कुछ हम यहाँ पे पढ़ते हैं। डिटर्मिनेशन ऑफ थर्मल प्रॉपर्टीज़, जो हमारा सैंपल मटेरियल यूज़ हो रहा है उसकी थर्मल प्रॉपर्टीज़ या टेम्परेचर से आने वाली चेंजेस को डिटरमाइन करने के लिए हम लोग DTA को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है फेज ट्रांजिशन। जब हम लोग अपने सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के अंदर आने वाले टेम्परेचर डिफरेंस को मेजर करेंगे तो जो DTA होगा ये हमें बता देगा कि हमारे जो सैंपल था उसके अंदर कौन सी एनर्जी ट्रांजिशन आई है या कितने टेम्परेचर के ऊपर उसने कौन सी एक फेज़ से दूसरी फेज़ में वो कन्वर्ट हुआ है, जैसे कि मेल्टिंग, क्रिस्टलाइजेशन या ग्लास ट्रांजिशन हुई है, तो उस बारे में हमें DTA बता देगा। उसके बाद है थर्मल स्टेबिलिटी। DTA जो है ये हमारे सब्सटेंस की थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में हमें बताता है, जैसे कि पॉलीमर्स, सिरेमिक्स, मटेरियल्स वगैरह अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो जब हम उनको हीट करेंगे कंट्रोल्ड रेट के ऊपर तो DTA डिटेक्ट कर लेगा कि इसमें थर्मल डिकम्पोजिशन हुई है या फिर डिग्रेडेशन हुई है, और ये हमें ये भी बताएगा कि कौन सा टेम्परेचर के ऊपर इसमें कौन सा प्रोसेस अकर किया है। नेक्स्ट है kinetics of chemical reaction. DTA जो है ये केमिकल रिएक्शन की काइनेटिक्स को स्टडी करने के लिए यूज़ होता है, जैसे कि ऑक्सीडेशन या रिडक्शन। जब हम लोग अपने सैंपल और रेफरेंस मटेरियल के अंदर जो टेम्परेचर चेंजेस आ रही हैं उसको मेजर करेंगे टाइम के साथ साथ, तो जो DTA है ये हमें उसके रेट ऑफ मैकेनिज्म के बारे में बता देगा। नेक्स्ट है क्वालिटी कंट्रोल। DTA जो है ये हम लोग यूज़ करते हैं production of materials to ensure quality control. Quality control के लिए हम DTA को यूज़ करते हैं। ये हम लोगों को इम्प्योरिटीज़ डिटेक्ट करके बताता है। ये हमें बताएगा कि मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज़ किस तरह से इफ़ेक्ट हो रही हैं टेम्परेचर के साथ। जियोलॉजिकल Application है। DTA जो है ये जियोलॉजी में यूज़ हो रहा है रॉक्स और मिनरल्स की स्टडी के लिए। तो ओवरऑल हम ये बात कह सकते हैं कि जो DTA है ये बहुत ही पावरफुल टूल है कुछ मटेरियल्स के लिए और हमें उनके थर्मल बिहेवियर्स को डिफरेंट कंडीशंस के अंदर स्टडी करने में हेल्प करता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स इसकी और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस है। क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव आइडेंटिफिकेशन ऑफ मिनरल्स करता है। ये हम लोग स्ट्रक्चरल स्टडीज़ में इसको यूज़ करते हैं। हम लोग क्रिस्टलाइन मेजरमेंट के लिए इसको यूज़ करते हैं। फिर हम लोग डिफरेंट रॉ मटेरियल्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए इसको यूज़ करते हैं। अगर हमारे पास डिफरेंट तरह के सैम्पल्स हैं और हम लोग उनकी DTA curve लें तो फिर हम उनके DTA curve को एक दूसरे के साथ कंपेयर करके पता कर सकते हैं कि इनमें कितनी आइडेंटिफिकेशंस हैं और कौन-कौन से डिफरेंसेस हैं। उसके अलावा DTA curve जो है ये कंपोजिशन ऑफ मिक्सचर के बारे में हमें बताता है। ये polymers, oils, fats, coordination compounds, proteins, amino acids, metals, non metals, salts वगैरह के आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ होता है। उसके अलावा ऑर्गेनिक मटेरियल्स, वुड और बाकी प्रोडक्ट्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए ये यूज़ होता है। अब लास्ट पे पढ़ते हैं DTA की Limitations. लिमिटेड सेंसिटिविटी। DTA की जो सेंसिटिविटी है ये लिमिटेड होती है। जो हमारे सैंपल की थर्मल प्रॉपर्टीज़ में बहुत ही स्मॉल चेंजेस आ रही होती हैं उसको हम लोग इजीली मेजर नहीं कर सकते। मतलब ये कि अगर हमने बहुत ही स्मॉल साइज़ का सैंपल लिया है और उसके अंदर हमारे पास चेंजेस आ रही हैं, उसकी सेंसिटिविटी भी क्योंकि ज़्यादा है इसलिए हम लोग उसको डिटेक्ट नहीं कर सकेंगे। नेक्स्ट है difficulty in identified unknown compounds. जो DTA होता है इसको हम लोग नाउन कंपाउंड्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अननाउन कंपाउंड्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए इसको यूज़ करना मुश्किल है। इसकी जगह पे हम लोग बाकी टेक्निक्स यूज़ करते हैं जैसे कि मैस स्पेक्ट्रोमेट्री है। उसके बाद है लिमिटेड टेम्परेचर रेंज। तो स्टूडेंट्स ये वाली इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट लिमिटेशन है, ये एमसीक्यू में भी आ जाती है कि जो टेम्परेचर चेंजेस आ रही होती हैं DTA के ज़रिए से अगर हम मेजर करें वो हमें सही उनके मेजरमेंट नहीं मिलती। अब ये जो हमारे पास टेम्परेचर रेंज दी हुई है माइनस वन फिफ्टी से फिफ्टीन हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड में, इनमें आने वाले टेम्परेचर चेंजेस को तो DTA इजीली मेजर कर सकता है, लेकिन अगर इस रेंज से बाहर कोई हमारे पास टेम्परेचर चेंज आएगा तो DTA उसको मेजर नहीं करेगा। नेक्स्ट आती है limited atmospheric conditions. DTA usually performed under controlled atmospheric conditions. हम लोग DTA को आपको पता है कि कंट्रोल्ड एटमॉस्फेरिक कंडीशंस में करते हैं, जैसे कि इनर्ट गैस या वैक्यूम में, ताकि कोई केमिकल रिएक्शन ना हो सके। लेकिन बहुत सारी ऐसी एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं जो हम लोग नहीं प्रोवाइड कर सकते अपने सैंपल को DTA के अंदर। नेक्स्ट है सैंपल प्रिपरेशन। DTA के अंदर हमें बहुत ही ज़्यादा केयरफुल सैंपल प्रिपरेशन चाहिए होती है ताकि हमें अच्छे रिजल्ट्स मिल सकें। अगर हमारी इम्प्रॉपर सैंपल प्रिपरेशन होगी तो उससे हमारा जो उसका मटेरियल होगा उसको हम लोग स्टडी नहीं कर सकेंगे सही तरह से। तो स्टूडेंट्स, DTA की बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं जैसा कि हमने देखा, और इसकी Limitations जो हैं वो ये बहुत ही कम हैं। लेकिन जो मेन Limitations हैं वो यही है कि पहली बात तो ये है कि टेम्परेचर चेंजेस जो है उसको सही तरह ये मेजर नहीं कर सकता। उसके बाद क्योंकि इसमें सैंपल और रेफरेंस दो मटेरियल्स आ रहे होते हैं, उनमें टेम्परेचर के डिफरेंस को हम लोग सही तरह कंपेयर नहीं कर सकते, तो सैंपल और रेफरेंस मटेरियल में जो आने वाला टेम्परेचर डिफरेंस है उसकी वजह से DTA लेस सेंसिटिव है। और उसके अलावा इसके लिए हम लोग को डिफरेंट मेथड ही हम लोग यूज़ करते हैं DTA की जगह पे। तो स्टूडेंट्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें। अगर आपकी कोई मेरे लिए सजेशन हो तो मुझे वो भी लाजमी बताया करें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ईजिली पूछें, मैं कोशिश करूँगी कि आपको उसका आंसर ज़रूर दूँ।